हेलो नमस्कार dear student, welcome to success career. आज की इस वीडियो में आप लोग apprenticeship India dot G O V dot in पर अपना Registration करना सीखेंगे। देखिए यहाँ पे जो भी ITI candidate pass out हो जाता है, यानी कि उनका रिजल्ट डिक्लेयर कर दिया जाता है, सर्टिफिकेट इश्यू हो जाता है, तो सबसे पहला काम उनका जो होता है apprenticeship India dot G O V dot in पर Registration करना होता है। क्योंकि ITI के बाद यदि आप Apprentice नहीं करते हैं तो आप बहुत से जॉब से वंचित रह जाते हैं, इसलिए बहुत से कैंडिडेट Apprentice करते हैं। और मैक्सिमम ITI के बाद जो जॉब निकल कर आती है 90 से 95% जो वैकेंसी आई आती है वो आप लोगों को Apprentice पे ही दिया जाता है, यानी कि Apprentice पे ही अगर है तो आपको वेटेज दिया जाएगा, यानी कि आपको वहाँ पे नौकरी मिलने में आसानी होती है। तो हर एक कैंडिडेट Apprentice Portal पे अपना Registration करता है। तो यहाँ पे देखिए अभी रिसेंटली जो रिजल्ट डिक्लेयर किया गया है 19-21 सेशन का, ठीक है, सेकेंड ईयर का, यदि वो कैंडिडेट अभी तक अपना Registration नहीं किए हैं तो इस पोर्टल पर Registration कर लें, क्योंकि मैं वीडियो उन्हीं लोगों के लिए स्पेशल बनाया हूँ। हालांकि यदि आप पास आउट हैं और अभी तक apprenticeship India dot apprenticeship India dot G O V dot in पर Registration नहीं किए हैं तो ये वीडियो आप लोग का इंपॉर्टेंट होने वाला है। सबसे पहले आपको क्या करना है, चलिए मैं आप लोग को शुरू से प्रोसेस बता रहा हूँ। सबसे पहले आप गूगल को किसी भी ब्राउजर में ओपन कर लीजिएगा अपने ही मोबाइल में। उसके बाद आपको डालना है apprenticeship India dot G O V dot in, ठीक है। इस लिंक को आप लोगों को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, तो ये आप लोगों को ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद आप लोगों को कुछ इस प्रकार का इंटरफेस दिखाई देगा, ठीक है। अब आपको Registration करना है तो आप यहाँ पे क्लिक करेंगे, रजिस्टर पे क्लिक करेंगे। जैसे ही रजिस्टर पे क्लिक करेंगे तो आपको अन्य ऑप्शन दिखाई देगा कुछ इस प्रकार। तो जैसे ही रजिस्टर पे क्लिक करेंगे तो आपको चार ऑप्शन दिखाई देगा, candidate, establishment, third party, aggregator, BTP. तो आपको कैंडिडेट ऑप्शन पे क्लिक करना है। जैसे ही कैंडिडेट ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो कुछ इस प्रकार का इंटरफेस दिखाई देगा। कैंडिडेट Registration पे क्लिक करते ही कैंडिडेट Registration फॉर्म खुल जाएगा, जो कि आपको फिल करना है। जैसे कि आप लोग का अपना नेम डालना है, ठीक है, इंटर नेम दिया है। आप अपना नाम अपने हाई स्कूल के या ITI की जो मार्कशीट है या सर्टिफिकेट है जैसा उस पर नाम है सेम वैसा ही आप लोग नाम डालेंगे। हालांकि यदि आपका ITI का गड़बड़ होगा तो वैलिड आप लोगों को किस पे माना जाता है, जो क्लास टेंथ की सर्टिफिकेट है उसी के बेसिस पे माना जाता है। तो सेम जिस तरह आप लोग का ITI सर्टिफिकेट या हाई स्कूल की सर्टिफिकेट में नाम है, सेम वही नाम एकदम जैसे स्पेलिंग लिखा है वो डालेंगे यहाँ पे। फिर आपको नीचे आएंगे तो आप लोग को देखिए फादर नेम डाल दीजिए यहाँ पे, या मदर नेम डाल दीजिए, या स्पाउस नेम डाल दीजिए। बेहतर होगा कि अपना फादर का नाम डालिए यहाँ पे ना।
जैसे मान लीजिए मोहन आपका नाम है तो मोहन ऊपर डाल दिए, और आपके पिताजी का नाम सोहन है तो सोहन फादर नेम में डालेंगे। उसके बाद जब फादर का नाम यहाँ पे डालेंगे तो यहाँ पे क्या सिलेक्ट करेंगे, नीचे रिलेशनशिप दिया हुआ है तो रिलेशनशिप जो ऊपर नाम देंगे, अगर माता जी का नाम देंगे तो मदर सेलेक्ट करेंगे, फादर जी का नाम देंगे तो फादर सेलेक्ट करेंगे। तो ऊपर आपने नाम दिया हुआ है फादर जी का, तो रिलेशनशिप में आप क्या क्लिक करेंगे, फादर क्लिक करेंगे ना, फादर सेलेक्ट कर लीजिएगा, ठीक है। फिर फादर सेलेक्ट करने के बाद आपको नीचे आना है, यहाँ पे अपना डेट ऑफ बर्थ डालना है, डेट मंथ ईयर। यहाँ पे आप लोगों को कैलेंडर मिल जाएगा, इसी से आप लोग नाम डाल दीजिए। जैसे मान लीजिए कि आपका डेट ऑफ बर्थ एक एक दो हज़ार वो है, तो आपको यहाँ से इस प्रकार कुछ डेट ऑफ बर्थ आप लोगों को डाल लेना है, ठीक है। तो डेट ऑफ बर्थ यहाँ पे हो गया, जो भी आपका डेट ऑफ बर्थ है यहाँ पे डालेंगे। यहाँ पे देखिए जैसे 2000 है तो आप 2000 डालेंगे और एक तारीख को, तो ये डेट ऑफ बर्थ हो गया। उसके बाद देखिए यहाँ पे जेंडर क्लिक करना है, जेंडर मेल फीमेल सेलेक्ट करना है। जो भी यहाँ मेल है फीमेल है तो मेल है तो मेल, फीमेल है तो फीमेल। उसके बाद आप लोगों को मोबाइल नंबर अपना डालना है, जो भी आपका मोबाइल नंबर है, जैसे इक्यानवे चालीस एट टू, जो भी आपका नंबर है वो अपना नाम नंबर यहाँ पे आप लोग डालेंगे, दस डिजिट का ना, तो ये मोबाइल नंबर आपका हो जाएगा यहाँ पे। फिर वही अल्टरनेट मोबाइल नंबर आपको दूसरा दे देना है, जैसे आपका नंबर हो गया, दूसरा वाला नंबर यहाँ दे दीजिए। यदि आपके पास दूसरा नंबर नहीं है तो कोई ज़रूरी नहीं है, नहीं देना है, यदि दे देंगे तो अच्छा रहेगा। तो कोशिश करिए दोनों नंबर डालिए, अपना पहला वाला नंबर भी दूसरा वाला नंबर भी। अगर आप दूसरा नंबर नहीं चला रहे हैं तो आप अपने घर के किसी सदस्य का दे दीजिए, पिताजी का दे दीजिए या किसी का भी। उसके बाद अब आपको यहाँ पे अपना ईमेल आईडी डालना है। ईमेल आईडी की एक एक स्पेलिंग अच्छे से डालिएगा ना। ईमेल आईडी डालने के बाद, क्योंकि देखिए यहाँ पे कंफर्म ईमेल आईडी करेगा, तो सेम ऊपर जो ईमेल आईडी डाले रहेंगे वही सेम ईमेल आईडी नीचे वाले में भी आपको डालना है, ठीक है। तो अगर दोनों ऊपर वाला और नीचे वाला दोनों मैच करेगा आपका ईमेल आईडी और नीचे वाला भी, यानी कि कंफर्म ईमेल आईडी दोनों मैच करेगा तो आपका वैलिड है, अदरवाइज नहीं मैच करेगा दोनों में ईमेल आईडी तो आपको फिर से दोबारा ईमेल आईडी वही डालना पड़ेगा। उसके बाद आपको अपना पासवर्ड चूज करना है, ठीक है। तो पासवर्ड आप लोग कैसे चूज करेंगे, जैसे मान लीजिए कि आपका नाम है राज, तो कैपिटल में आर ए जेड लिख लीजिएगा, यानी कैपिटल आर स्मॉल में जेड। उसके बाद कोई स्पेशल कैरेक्टर है एट द रेट या कोई भी स्पेशल कैरेक्टर, फिर वन टू थ्री या अपना मोबाइल नंबर का चार पाँच डिजिट जितना देना चाहेंगे वो दे दीजिएगा, ठीक है। तो ये आपका पासवर्ड बन जाएगा। जो पासवर्ड ऊपर दिए रहेंगे सेम वैसा ही पासवर्ड फिर से ऊपर वाला ही रिपीट करके कंफर्म पासवर्ड कर देना है, ठीक है। कंफर्म पासवर्ड करने के बाद आपको यहाँ पे क्लिक करना होगा, यानी कि आप पूरा ये टर्म एंड कंडीशन पढ़ लिए, सारी चीज़ें आपका सही पाया जाता है। उसके बाद यहाँ पे सबमिट ऑप्शन दिया है, तो सबमिट ऑप्शन अभी मत क्लिक करिएगा, एक बार फिर से ऊपर जाइएगा।
ऊपर जाकर अपना नेम, फादर नेम, ठीक है, अपना नाम देखिएगा सही स्पेलिंग है कि नहीं, फादर नेम का स्पेलिंग सही है कि नहीं, रिलेशनशिप आपका मतलब जो है फादर का नाम डालें तो फादर सेलेक्ट किए हैं कि नहीं, डेट ऑफ बर्थ, जेंडर अपना चेक कर लीजिएगा कि आपने सही डाला है कि नहीं मेल फीमेल में, क्योंकि बहुत से कैंडिडेट ऐसे हैं मेल वाले फीमेल में डाल देते हैं तो ये गलती हो जाती है। फिर अपना मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी सारा कंफर्म करने के बाद अब आपको सारी चीज़ें सही पाए जाने पे क्या कर लेना है, सबमिट पे क्लिक करना है। तो जैसे ही सबमिट पे क्लिक करेंगे तो कुछ इस प्रकार का एक नंबर आपको दिखाई देगा, जो कि आपको क्या कर लेना है, उसे स्क्रीनशॉट या लिख कर रख लेना है। ये वाला नंबर आपको दिखाई देगा ए जीरो करके, या आपका जो भी ये दिखाई देगा इसको आप लोगों को नोट कर लेना है, क्योंकि यही नंबर आप फ्यूचर में रेलवे में जॉब निकल कर आएगा या कहीं भी आप लोग Apprentice करने जाएंगे, रेलवे हो गया, इसरो, डीआरडीओ, भेल, सेल, गेल या अन्य कोई भी डिपार्टमेंट से Apprentice करने जाएंगे तो यही Apprentice नंबर मांगता है वहाँ पे, तो ये आपको देना पड़ेगा ना। तो फ्यूचर में कहीं भी करना चाहेंगे तो ये नंबर नोट करके रख लीजिएगा। अब देखिए एक चीज़, ये नंबर के साथ साथ आपको यहाँ पे एक चीज़ पढ़ना है, register successfully, please check your email for activation, please note this registration number. तो इसको नोट करने के लिए बोल रहा है और ईमेल आईडी जो दिए हुए थे आप उस पर चेक करने के बोल रहा है कि एक्टिवेशन आईडी भेजा गया होगा। तो चलिए ईमेल को भी हम चेक करके बता रहे हैं, जो आपने ऊपर ईमेल दिया होगा वही ईमेल पे आपका ये मैसेज आएगा कुछ इस प्रकार, और आपको एक्टिवेट बटन यहाँ पे दिखाई देगा, इस पे आप लोगों को क्लिक करके किसी भी ब्राउजर के माध्यम से ओपन कर लेना है, तो आपका अप्रेंटिसशिप पे Registration एक्टिवेट हो जाएगा। यदि आप ये एक्टिवेट नहीं करेंगे तो अभी आपका एक्टिवेट नहीं माना जाएगा, तो ये आप कभी भी कर सकते हैं, आप ईमेल पे चेक करिएगा। और दूसरा यहाँ पे देखिए, यदि यहाँ से एक्टिवेट सक्सेसफुली नहीं दिखाई देगा, जैसे क्लिक करेंगे कोई ब्राउजर से ओपन करेंगे तो एक अल्टरनेट लिंक दिया हुआ है, इस पर आप लोग क्लिक करके आ, क्या करेंगे, आप लोग एक्टिव बटन पे एक्टिवेट अपना Registration कर लेंगे। तो ये आपका पूरा प्रोसेस है। अब उसके बाद अब आपको करना क्या है, देखिए आपने Apprentice Portal पे क्या कर दिया, Registration कर दिया है। अब आपको लॉगिन कर, जब आप अप्रेंटिसशिप पे Registration कर लेंगे तो आपको यहाँ पे देखिए Registration तो हो गया, अब लॉगिन पे क्लिक करना है। तो लॉगिन पे क्लिक करेंगे, जैसे ही लॉगिन पे क्लिक करेंगे तो लॉगिन पेज आप लोगों को कुछ इस प्रकार खुलकर आ जाएगा, जिसमें आपको जो आपने ईमेल आईडी दिया था वो ईमेल आईडी सेम यहाँ पे रखिएगा। जो पासवर्ड आपने डाला था, अभी जैसे बताया था मैं राज ऐसे करके डाले होंगे, राज, वही पासवर्ड यहाँ पे लगेगा, हैज वन टू थ्री। तो वो पासवर्ड डालने के बाद I have read understand, उसके बाद क्लिक कर टिक लगा देंगे, जैसे कि मैं लगा दे रहा हूँ। उसके बाद आप लोग लॉगिन पे क्लिक करेंगे। जैसे ही लॉगिन पे क्लिक करेंगे तो अंदर का डिफॉल्ट में दिखा रहा हूँ कैसे खुलेगा, कुछ इस प्रकार का इंटरफेस आप लोग को दिखाई देगा। अब ऊपर आप लोग का कंप्लीट योर प्रोफाइल दिखाई दे रहा होगा, ठीक है। तो आपको अपना प्रोफाइल कंप्लीट करना है। आपने अभी Registration किया था, Registration हो गया, लेकिन आपको अपना प्रोफाइल रजिस्टर करना है ना, यानी कि पूरा करना है। तो आप कंप्लीट Your profile पे क्लिक करेंगे और नीचे की तरफ आएंगे तो नीचे की तरफ आपको एक अबाउट मी का ऑप्शन दिखाई देगा और उसके आप आगे एक एडिट ऑप्शन दिखाई देगा, तो उस एडिट पे आप लोग क्लिक करेंगे। जैसे ही एडिट पे क्लिक करेंगे तो आपको आपने जो फॉर्म भरा था वो फिर से पूरा खुल जाएगा और आपका देखिए email ID mobile number change नहीं हो पाएगा। तो ईमेल आईडी जो मोबाइल नंबर है वो, उसके बाद आप अपना देख लीजिए जेंडर जो सिलेक्ट किए थे, यहाँ पे देखिए हैज़ डिसेबिलिटीज़ दिया है, यानी कि विकलांग है तो यस करिएगा, अगर विकलांग नहीं है तो नो करिएगा, ठीक है। तो आप मैक्सिमम लोग विकलांग नहीं होते तो नो ही करिएगा। उसके बाद अपना डेट ऑफ बर्थ देख लीजिएगा सही डालें कि नहीं। डेट ऑफ बर्थ को यहाँ डॉक्यूमेंट आपको अपलोड करना है डेट ऑफ बर्थ डॉक्यूमेंट के लिए। तो डेट ऑफ बर्थ डॉक्यूमेंट के लिए आप हाई स्कूल की जो सर्टिफिकेट है उसे अपलोड कर सकते हैं। तो हाई स्कूल वाला सर्टिफिकेट यहाँ पे अपलोड कर लीजिएगा। फिर नीचे आएंगे तो यहाँ पे देखिए फिर वही दे रहा है फादर मदर स्पाउज नेम, तो आप फादर का नाम डाल दीजिएगा, रिलेशनशिप में फादर डाल दीजिएगा। अब यहाँ पे देखिए प्रूफ टाइप पूछ रहा है, तो प्रूफ टाइप में आप कोई भी प्रूफ सेलेक्ट कर लेंगे। यहाँ पे प्रूफ में आप लोगों में बता दूं कौन कौन से प्रूफ लगे यहाँ पे दे सकते हैं। आइडेंटिटी प्रूफ पे क्लिक करेंगे तो आपका वोटर आईडी आएगा, पैन कार्ड आएगा, आधार कार्ड आएगा, तो कोई भी आप लोग एक चूज कर लीजिएगा, या पासपोर्ट आएगा। तो कोई एक सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पे वो डॉक्यूमेंट आपको अपलोड करना पड़ेगा, जो चूज करेंगे वही डॉक्यूमेंट यहाँ पे अपलोड करना होगा ना। उसके बाद आप लोग सेव कर लेंगे। सेव करने के बाद कुछ इस प्रकार का डैशबोर्ड आप लोगों को दिखाई देगा। तो डैशबोर्ड को मैं समझा देना चाहता हूँ आप लोगों को कुछ इस प्रकार का तीन दिखाई देगा, कंट्रैक्ट, एप्लीकेशन, इनविटेशन। तो आपको यहाँ पे कंट्रैक्ट बेसिस में जहाँ पे आप लोग जॉब वगैरह करेंगे उसको कंट्रैक्ट बेसिस पे लेंगे तो यहाँ पे दिखाई देगा। एप्लीकेशन जो है कंपनी के द्वारा आप लोगों को बुलाया जाएगा अप्रेंटिसशिप के लिए या जॉब के लिए, तो यहाँ पे दिखाई देगा। और एप्लीकेशन जो आप कंपनी में कोई फॉर्म भरेंगे ना, जैसे फॉर्म अप्रेंटिसशिप पोर्टल पे आके भरेंगे तो वो एप्लीकेशन में सॉरी दिखाई देगा। इनविटेशन वाला यहाँ पे दिखाई देगा, यानी कि जो कोई भी कंपनी आपको लेना चाहेगा तो वो आपको इनवाइट करेगा, यहाँ पे आप लोगों को रिसीव करके दिखाई देगा, ठीक है। तो ये चीज़ें आप लोग समझ गए होंगे। अब Apprentice अपॉर्चुनिटी कैसे चेक करेंगे, तो देखिए आप जब लॉगिन रहेंगे तो आपको लॉगिन में ही यहाँ पे Apprentice अपॉर्चुनिटी दिखाई देगा ना, या लॉगिन नहीं रहेंगे तो भी आप लोग को ये दिखाई देगा। अब यहाँ पे देखिए आप Apprentice अपॉर्चुनिटी पे क्लिक करके आप कोर्स टाइप क्लिक करके कोर्स टाइप में फिटर, इलेक्ट्रीशियन जो भी है वो, search course, search location, location के हिसाब से आप सर्च कर सकते हैं। जैसे कि अभी रिसेंटली BLW में निकला हुआ है बनारसी में, तो आप बनारस रेलवे डालेंगे तो आ जाएगा। इस्टेब्लिशमेंट नेम से आप यहाँ पे सर्च कर सकते हैं। तो Registration करने के बाद अब चलिए मैं आप लोगों को बता देता हूँ कुछ Apprentice निकल कर आई है, उनको आप लोग जरूर फिल करिए। सबसे पहली बात गाइज, यदि आपने SUCCESS CAREER चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा कि यहाँ पे आप लोगों को ITI और से Apprentice और आपकी तैयारी से रिलेटेड सारी इन्फॉर्मेशन मिलता रहेगा, जॉब की इन्फॉर्मेशन, Apprentice की इन्फॉर्मेशन।
देखिए यहाँ पे BLW रेलवे में Apprentice निकल कर आया है और ये ITI और टेंथ पास आउट सभी के लिए है। लास्ट डेट 28 अप्रैल रखा हुआ गया है और NCVT SCVT कोई भी ITI पास आउट है तो इसको फॉर्म को भर सकते हैं। लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा। दूसरा यहाँ पे रेलवे में Apprentice निकल कर आया है जो कि यहाँ पटियाला रेलवे से था और ये BLW से है, तो ये भी आप लोग अप्लाई कर सकते हैं। दो दो Apprentice मैं बता दिए जो कि रेलवे से निकल कर आया अभी रिसेंटली। और मैं यहाँ पे अन्य चीज़ें मैं बता दूँ, यहाँ पे देखिए इसरो VSSC ISRO का ही वेंडर है, तो इसरो में भी यानी कि विक्रम साराभाई स्पेस सेंटर की तरफ से यहाँ पे ITI पास आउट कैंडिडेट के लिए Apprentice निकला हुआ है, तो आप इसको भी इसमें भी अप्लाई कर सकते हैं। और इन सभी जगह आप लोग जो Apprentice पे Registration किए हुए हैं उसका नंबर मांगेगा और वही नंबर आप लोगों को दे देना। उम्मीद करता हूँ ITI पे Apprentice पे कैसे आप लोगों को Registration करना है पोर्टल पे समझ में आ गया होगा। तो एक लाइक कर दीजिएगा और आपके जो भी दोस्त हैं अभी तक Apprentice पे Registration नहीं किए हैं उनके साथ ये वीडियो शेयर कर दीजिएगा, अपने ग्रुप में शेयर कर दीजिएगा कि उनको भी हेल्प मिल पाए। आज के लिए वीडियो में इतना ही। Thanks for watching this video guys, मिलेंगे नेक्स्ट अपडेट में, तब तक के लिए बाय।